अगर दूर मंजिल तो क्या रासता भी है मुश्किल तो क्या सर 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 बताओ सर हमने सर लैगराजिस का स्टेटमेंट पड़ा है बरब अच्छी से समझ लिया है लैगराजिस कहना क्या चाहता है अब हम डिरेक्ट लूस को वी ते एक्जाम्पल कैसे वेरिफाइब करते ही ल एक आपको फंक्शन दिया जाएगा और एक इंटरवल दिया जाएगा ध्यान से देखना एक प्रॉब्लम कर लोगे एक प्रॉब्लम आपको समझ में आ गया चीज़े करनी कैसी है तो इसके बार में आपको तकलीफ नहीं होगी अगला प्रॉब्लम करनी तो लॉजिकल समझ प्रॉब्लम से मैंने बोला आपको लेगरांज इसके हमने कुछ कंडिशन देखी देखी तो जैसे कि पहला लेगरांज जिस बोलता है कि कॉंटिनियूस होना चाहिए फंक्शन तो स्टेप वन करते हैं कॉंटिनियूस कैसे करते हैं सबसे पहले हमें क्लोज इंटर्वे में उसको पॉंटिनियूस देखाने तो कैसे दिखाएंगे एफ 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 में यहां पर कॉपी करता हूं कि क्या दिया है एफ एफ एक्स लॉग एक्स जिसको मैं एक्वेश नमबर वन देता हूं अब मुझे एफ ए निकाला है मतलब यह हमारा यह है यह बी है वन और एके नहीं होती है है तो हम को पता होने चाहिए क्लिकलेटर में हम जाएंगे तो हैला मतलब भागा है कि इसका यह कौछ नहीं होता है क्या गया ? जान देना इसका base क्या होता है ? जान देना तो उसका answer 0 आ गया ? । तो सरक्या गया इसका answer ? 0 आ गया, अब हमें क्या find करना है ? फ of e, find देना, तो log e, कुछ base नहीं कुछ नहीं मतलब ही होता है बाई डिफॉर्ट डिस ओके तो लॉग यहां पर एक चीज आपको पता चली क्या पता चली अगर एंड पॉइंट पे कुच ना कुच गुच मतलब डिफायंड इसका मतलब फंक्शन is continuous наблюдate हो रहे हैं उसके डी गीलेगी हूं ऐसलमां सकते हैं तो यहां पर लिख सकता हूं क्या लिख सकता हूं द wobikल्यओ धे आपको बियाफ्गती आह lur concert कि इन क्लोजर इंट्रवल वन कॉमा यह जो की लागरां जिसकी पहली कंडिशन थी यह सेटिस्पर होने चाहिए और एक कंडिशन थी कौन सी थी वह भी हम करते हैं दूसरी कंडिशन क्या थी स्टेप टू करते हैं स्टेप टू है लागरां जैस बोलता है कि टीफरेंशी अब आचाहिए इन ओपन इंट्रोल अलें अच्छा तुब हम देखते हैं यहां पर, differentiiable मतलब इसका derivative लेते हैं, यह F of X का derivative मतलब F dash X होता है, log X का derivative का direct formula है से 1 upon X, वह हमने ही याद रखा है, जिसको पता नहीं ही याद रख लो, क्या formula है, क्या formula है, D by dx of log X is equal to 1 upon X होता है, मतलब log X का derivative 1 upon X होता है, तो f x का e dash x log x का कितना बें डिरेक्लिया पर लिख रहा हूँ इसको मैं दो नमबर भी दे सकता हूं ठीक है अब यहां पे हम values रखेंगे क्या values रखेंगे यह आप X की जगह पर वहले 1 रखेंगे फिर ईह रखेंगे तो f dash of 1 is equal to 1 upon 1 x की जागा प्योगन रख दिया 1 upon 1 तो 1 e होता है सर अब e भी रखते है f dash of e is equal to 1 upon e 1 upon e की value हमें पता नहीं है सर तो वो क्या आता है हम देखते हैं आपर calculator में जाएंगे 1 upon e यहाँ पर मुझे मिल रहा है alpha दावा के नेचे e है तो यह 0.36 something आता है यह constant होता है e की value constant होती है क्या होती है मैं बता दो आपको यहाँ पर मैं e की value में अगर आपको बता दू तो 2.71828 ऐसी कुछ तो value होती है ठीक है तो e की value में यहाँ आपको लोगों को बता देता हूं e is equal to 2.718 तो अगर यह भी एक real number है 1 भी real number है real upon real कुछ तो real value में रहे है बराबर तो जो कि मैंने बता दिया आपको क्या answer आता था उसका वो 0.36 something आता था राइट तो यह भी real है यह real value real value है मतलब defined है function infinite नहीं आया मतलब defined है इसका मतलब मैं बोल सकता हूं अगर end point से वो differentiable है बराबर end point से differentiation defined है मतलब वो differentiable है तो मैं ऐसे गोल सकता हूं therefore यह फॉप एक्सिस differentiable differentiable in open interval a, b अब सर यहाँ पे आपने close लिखा यहाँ पे open लिखा क्या सर ऐसा क्या क्यों मेरा कुछ नहीं भाई यह ल्या लागन जिसने बोला है कि यहाँ पे आप क्या लिखा हूं square bracket मतलब close लगो लिखो और यहाँ पे क्या लिखो open interval लिखो एसा लागरण जिसने बोला है बराब मैंने नहीं इसलिए मैंने वो उसके उसके हैसम से लिखा है बरम उसने यहाँ पे close बोला होता आप्लाइक Northern आह बना खुता मेंट तांगा कर सकता है तो यहां पर हम स्टेप थी से अ अधियर पॉलता है अगर यह दो कंडिशन का फॉक्षम करता है तो मैं आपको एक statement देता हूँ, वो होना चाहिए हूँ, satisfy होना चाहिए, क्या बोलता है हूँ, then, then, there, exist, at least, one point, let's say x equal to c, x equal to c, where, where, yab dash of, sorry, yab of b minus yab of a upon, upon b minus a is equal to yab dash of c, यह होना चाहिए, हमें क्या लिखना है, लेकिन lagrangis क्या बोलता है, यहाँ पर, a न, open interval a, b, लेकिन हम directly नहीं लिखेंगे, कि यह जो c है, open interval a, b में, क्योंकि हमें अभी तक पता नहीं है, हम क्या करने वाले हैं, हमें इतना पता चला है, कि यह c है, जहाँ पर यह condition satisfy होने वाला है, हम वो c की value find करेंगे, और वो c अगर open interval a, b में आता है, a और b के बीच में आता है, अगर वो बीच में है, तो ले अगर इस तरह वेरिफा हो गया है, तो सबसे पहले c नहीं लागेंगे, सबसे पहले बोला a और बीच में है, तो गलत, remember this, okay साथ, तो यह तो value हमारे पास है, याब फो भी हमने अब बुखन क्या था, याब पास b मतलब क्या होता है, याब फो बिसके बाइब, या हमारा यह होता है, यह हमारा b होता है, या फो भी मतलब, फो भी हमारे लिए, वन हो गया बरहों तो यहाँ पर directly value लगता हूं, लेरफोर one minus फ या फो पे क्या है, X की जग़ा पर क्या रखना होगा, भी C रखना होगा, बरब तो 1 upon C आएगा, F dash of X अगर 1 upon X है, तो F dash of C के आएगा, 1 upon C सब, यह तो बहुत स्पिंपल है, बरब, तो क्या है आरे, therefore, 1 upon E minus 1 is equal to 1 upon C, हम इसको उल्टा कर देते हैं, तो क्या बन गया, C is equal to, C is equal to E minus 1, clear, C is equal to क्या बन गया, E minus 1, sorry, यह C है और यह E है, right, C is equal to E, अब यह जो C is equal to E minus 1 है, यह इसके बीच में है क्या, 1 और E के बीच में, सर समझ में क्यों नहीं आ रहा, E की value क्या होती है, आपने बोला हां, 2.7 minus 1, अच्छा, यहाँ पर हम, 1, 1, 1 क्या है, और E है, तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं, यहाँ पर right में लिखता हूं, हमारे पास क्या है, E 1 और, दूसरा value क्या है हमारे पास, E मतलब, यह मतलब क्या होता है, 2.71 कुछ तो होता है, अब यह तोनों के बीच में, अगर यह E minus 1, जो C आया है, वो अगर है या नहीं देखते हैं, E minus 1 में calculate कर सकता हूं, उसमें क्या problem है, E minus 1 calculator में डालता हूं, उसकी value आते है 1.71, तो 1 और 2 के बीच में है के नहीं, तो 1.71 इसके बीच में है, तो मैं कह सकता हूं, कि जो भी C मिला है, वो A और B के बीच में है, तो end में हमको answer कैसे लिखना है, therefore, therefore, X equal to C, X equal to C, which is equal to E minus 1, lies in, lies in, यह lies मतलब क्या है, यह मैं यहां पर लिखता हूं, ठीक है, यहां पर लिखता हूं, therefore, last point के फिच क्या लिखना है, देखो, X equal to C, जो कि C की value क्या ही है, E minus 1, lies in open interval, A को आमार, यहां पर open लिखना है, क्यों सर, क्योंकि लागरांचिस ने statement में बोला है, क्यों बें open लिखना है, open interval, therefore, therefore, Lagrange's mean value theorem is verified, आप पूरा का पूरा statement लिख, Lagrange's mean, value theorem, मैं short में लिखता हूँ, theorem is verified, तो आप आपको flow समझ में आ गया है, फिर से quickly बता देता हूँ, क्या करना क्या है, जो भी आपको function दिया हो, उसको पहले, अगर आपको polynomial दिया होता है, यहाँ पर, polynomial मतलब क्या होता है, सिर्व बता हो जारा, polynomial मतलब, 2x cube minus x square plus 3x, मतलब, combination of x and constants, और x टी कुछ तो power है, गर्टी जाती हैं, अगर आपने तो देखा होगा, कोई भी quadratic equation हो गया, x square minus 2x plus 1 ऐसा कुछ भी, उसको polynomial बोलती है, अगर यहाँ पर polynomial होता, तो आप directly भी लिख सकते हो, कि, because of this is the polynomial, in x, तो polynomial हर एक polynomial, continuous अगर डिफरेंशेबल होती है, आप directly लिख सकते हो, तो यहाँ पर यह पर यह इस लेगरा, जिस क्या बोलता है, x equal to c, अइसा कुछ तो है, जहाँ पर यह satisfy होना चाहिए, तो यहाँ पर value रंदो, c क्या आता है, बोलो, और जो c है, अगर इसके बीच में आता है, तो मतलब open interval में आता है, अब यहाँ पर हम a भी नहीं लिखेंगे, यहाँ पर क्या लिखेंगे, हमारा a और b क्या है, 1, a, right, तो 1 और यह open interval के बीच में है, तो verified हो गया, आपने साब directly बोसुदे, I hope आपको सुमुझ में आ गया है, इसके वो probably problems लेंगे, ठीक है, तो कर देंफर अगला प्रोलमी,